Hello everyone, welcome back to my channel and मैं हूं दीपा। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूं पीरियड को लाने का 100% उपाय। ये एक आसान घरेलू उपाय है। पीरियड ना आने पर कोई भी लड़की बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती है। तो आज मैं इस वीडियो में जो ड्रिंक आपको बनाकर दिखाऊंगी वो बहुत ही आसान, घर में कम समय में बन जाएगा। ये यदि आपको irregular period की प्रॉब्लम है या फिर पीरियड रुक रुक के आते हैं या फिर पीरियड टाइम पर नहीं आते तो आप इस ड्रिंक को बनाकर पी सकते हैं। तो फ्रेंड्स, किसी भी लड़की के लिए जिसकी पीरियड रुक कर आती है या फिर पीरियड समय पर नहीं आती है, उनके लिए ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, यूज़फुल है। तो वीडियो को शुरू से लास्ट तक ज़रूर देखें। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक भी करें। फ्रेंड्स, सबसे पहले जान लेते हैं कि पीरियड ना आने के क्या कारण हो सकते हैं। दोस्तों, किसी भी लड़की में पीरियड ना आने के कारण सबसे पहला कारण होता है आपकी प्रेगनेंसी। दोस्तों, जब आप प्रेग्नेंट हो जाती हैं तब आपकी पीरियड नहीं आती है। दूसरा है थायराइड। दोस्तों, कुछ लड़कियों को थायराइड की प्रॉब्लम होती है, पीसीओडी की प्रॉब्लम होती है। पीसीओडी की प्रॉब्लम में आपकी ओवरी में सिस्ट बन जाते हैं, जिसके कारण आपकी पीरियड लेट आती है या फिर नहीं आती है। थायराइड और पीसीओडी के अलावा जब आपका वेट अचानक से बढ़ता है तो भी आपकी पीरियड लेट हो सकती है या फिर जल्दी आ सकती है। इसके अलावा अगर आप बर्थ कंट्रोल पिल्स ले रही हैं तो भी आपकी पीरियड्स लेट हो सकती है। अगर आप ब्रेस्ट फीडिंग मदर हैं तो भी आपकी पीरियड इधर उधर हो सकती है, कभी पहले या फिर बाद में आ सकती है। आपके हार्मोनल इम्बैलेंस के कारण भी आपकी पीरियड्स लेट हो सकती हैं या फिर जल्दी आ सकती है। तो फ्रेंड्स, ये कुछ रीजन थे जिनके कारण आपकी पीरियड लेट हो सकती है या फिर जल्दी आ सकती है या फिर रुक रुक के आ सकती है। इन सारे कारणों में से कारण कोई भी हो, अगर आप इस ड्रिंक का सेवन करती हैं तो आपकी पीरियड चाहे एक महीने से रुकी हो या फिर दस दिन से रुकी हो, आप इसका यूज़ कर सकती हैं। दोस्तों, इस ड्रिंक के कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। सबसे पहले जान लेते हैं कि इसे बनाना कैसे है और फिर इसके इस्तेमाल के बारे में हम बात करेंगे। तो फ्रेंड्स, इस ड्रिंक को बनाने के लिए हमें एक ग्लास गुनगुना पानी चाहिए और एक चम्मच हल्दी चाहिए। ये गुनगुने पानी में हम एक चम्मच हल्दी डाल देंगे और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। इसकी सारी गुठलियाँ निकल जाएं, इसे अच्छी तरह से मिक्स कर देना है।
अब हम इसमें ये देखिए गुड़ डाल रहे हैं। गुड़ भी आपको एक चम्मच के लगभग डालना है। गुड़ को आप हल्का क्रश करके ही डालें, जिससे ये पानी में अच्छी तरह से घुल जाए। अब इसे अच्छी तरह से मिक्स कर दें। तब तक मिक्स मिक्स करें जब तक ये गुड़ इस पानी में घुल ना जाए। दोस्तों, ये आपका ड्रिंक अब तैयार है। इसे आपको सुबह खाली पेट और रात को सोने से पहले लेना है। इसके कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। अक्सर प्रेगनेंसी में हल्दी खाने से आपको मना किया जाता है, क्योंकि ये आपके गर्भपात में बहुत ही ज़्यादा कारगर है। गुड़ और पानी भी गर्म है, जिसके कारण ये बहुत जल्दी असर दिखाएगा। दोस्तों, यदि आप टाइम पर इस ड्रिंक को लेती हैं तो ये दो दिन के अंदर आपको रिजल्ट दिखा देता है। पीरियड मिस होने के एक हफ्ते तक आप इसे ले सकती हैं। उम्मीद है वीडियो में बताई गई जानकारी आपको पसंद आई होगी और यूज़फुल लगी होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। ऐसे ही प्रेगनेंसी, डिलीवरी और बेबी केयर से रिलेटेड जानकारी के लिए हमारे channel Deepa soni dot com को सब्सक्राइब करें।